तो यहाँ जो है फाइनली Satish Dhawan के एग्ज़ाम जो है पूरे हो चुके हैं और मैं क्वेश्चन पेपर लेके आप लोगों के साम, सामने आ गया हूँ। और मैं जो है आंसर के साथ साथ जो है उसका सॉल्यूशन भी बताने वाला हूँ। और ये फिटर का रहने वाला है, बाकी अगर मशीनिस्ट और टर्नर के मिलते हैं तो उसका भी जो है डिस्कशन करा दिया जाएगा। दोस्तों आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट होती है कि जो लोग चैनल पे पहली बार आए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। अगर आप इसरो का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए चैनल बेस्ट है, है ना, तो आप इसे जो है जरूर सब्सक्राइब कर ले। बाकी वीडियो में ही बात करेंगे कि आपका जो है कटअप क्या रहने वाला है, पेपर का लेवल क्या है और जो है कितने नंबर वाले शिफ्ट जोन में है, ठीक है। हाँ, बाकी आप लोगों को जो है इसके बाद अपने मार्क्स भी जो है कमेंट बॉक्स में बताने कि आपके कितने जो है नंबर राइट आ रहे हैं, ठीक है। तो ये पार्ट वन होने वाला है, तकरीबन जो है पचास या पचपन क्वेश्चन इसमें है और उसके बाद जो है बाकी बीस पच्चीस क्वेश्चन है। जैसे ही मुझे क्वेश्चन मिलते हैं मैं आप लोगों को जो है बाकी क्वेश्चन का भी डिस्कशन करा दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद है कि जल्द ही जो है वो बाकी पार्ट टू भी आपके समक्ष होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन था formula of a methane. Methane का जो है फार्मूला आपसे पूछा गया था, ठीक है। बाकी आप लोग यहाँ टाइपिंग वगैरह अगर कहीं कुछ मिस्टेक हुआ है तो आप लोग जो है हल्का सा कॉपरेट कीजिएगा, क्योंकि मैं जल्दीबाजी में लिखा जैसे मेरे पास क्वेश्चन आया, ठीक है। तो मीथेन का जो फार्मूला होता है वह सी एच फोर होता है। जिसने सी एच फोर करके राइट आया, आंसर टिक करके आया, उसका जो है राइट है। उसके बाद आ, दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था which comparator या यूज्ड फॉर मास प्रोडक्शन, यानी मास प्रोडक्शन में किस प्रकार कंपैरेटर का प्रयोग किया जाता है, तो ये जो है न्यूमेटिक कंपैरेटर जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है, ये जो है राइट होगा, ठीक है। बाकी आपके ऑप्शन से या फिर क्वेश्चन जो आगे पीछे हो सकते हैं, है ना। अगला है which vice used for the forging shop. Forging shop में कौन सा वाइस यूज करते हैं, तो आप लोगों को पता होगा कि हम लोग जो है क्या लेग वाइस का फोर्जिंग शॉप में यूज करते हैं, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था the first satellite was launched by India, what is what is this name, यानी कि जो पहला सैटेलाइट इन भारत के द्वारा लॉन्च किया गया था उसका नाम क्या था। तो ऑप्शन में रोहिणी, मंगलयान, आर्यभट्ट, रोहिणी टू इस प्रकार से शायद थे। तो आपको जो है आ, जिसने आर्यभट्ट को राइट करके आया है उसका जो है राइट आंसर है, इसका सही आंसर जो है आर्यभट्ट है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है what is the name of India mission by which human will be sent to space for the first time, यानी कि इसमें पूछा जा रहा है कि आ, इंडिया का वो कौन सा मिशन होने वाला है जिसमें मानव को जो है पहली बार अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। तो आप लोगों को भी पता है इसरो का प्रिपरेशन कर रहे हैं, Gaganyan जो है काफी चर्चा में है कि जो है Gaganyan के द्वारा जो है पहला मानव भेजा जाएगा, ठीक है।
अगला है what is the process of a bending the rope is called, यानी जो है रस्सी को मोड़ने की जो प्रक्रिया होती है, यानी बेंड करते हैं उसे क्या कहते हैं, उसे बाइट कहते हैं, तो जो है बाइट राइट आंसर हो जाएगा। अगला है which property of metal resist scratch, यानी कि जो है घर्षण का विरोध करने वाले मेटल की जो प्रॉपर्टी होती है उसे क्या कहते हैं, तो उसे जो है हार्डनेस कहा जाता है ना। तो यहाँ जो आपको हार्डनेस मिल जाता है, इसका राइट आंसर जो है हार्डनेस होगा। अगला है ये मैथ का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा ही क्वेश्चन दिया गया था। ये बैग जो है coin with the one and two if the total value of a hundred rupee, यानी कि एक बैग है जिसमें एक रुपया और दो रुपये के क्वाइन है, ठीक है, और जिसका वैल्यू जो है एक सौ रुपया है। और उसके बाद जो है पूछा कि टोटल नंबर ऑफ क्वाइन कितने होंगे, एक रुपये दो रुपये के जो क्वाइनों की संख्या कितनी होगी, ठीक है। क्वेश्चन आप लोग समझ गए, एक बैग है, बैग में एक रुप एक रुपया और दो रुपये के सिक्के हैं, ठीक है। टोटल जो इसका मूल्य है कितना है, वह हंड्रेड है, ठीक है। टोटल मूल्य जो है हंड्रेड है। तो बोला जा रहा है कि जो है एक और दो रुपये के सिक्के कितने होंगे, तो इसे ऑप्शन से सॉल्व करते हैं। तो अगर मैं एक रुपये के बीस सिक्के लूँ, ठीक है, पहले एक पूछा गया तो एक रुपये के बीस सिक्के तो कितने हो जाएंगे आपके, बीस रुपये हो जाएंगे। और जो है चालीस रुपये, दो रुपये के चालीस सिक्के, चालीस दूना कितना हो जाएगा, अस्सी। आप इन दोनों को ऐड करके देखिए एक सौ रुपया जो है टोटल पैसा हो गया है। तो इसका जो है राइट आंसर ये हो जाएगी, बीस और चालीस हो जाएगा, ठीक है। कोई मिस्टेक ना करेंगे, ऑप्शन में जो था चालीस और बीस भी था, तो बीस और चालीस जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये, ये जो है इसका राइट आंसर है। अगला है a bus half the distance if half the distance curve covered at speed चालीस kilometre per hour and cover the speed of a साठ kilometre per hour then what will be the average speed, ठीक है। तो यहाँ टाइपिंग मिस्टेक हुआ है। इसमें पूछा गया कि एवरेज स्पीड यानी कि कोई बस है, ठीक है, कोई बस है वो क्या करता है, एक बस आधा आधा दूरी जो है ये कितने करता है, चालीस किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से, ठीक है। और बाकी जो यहाँ से फिर आधा डिस्टेंस जो है ये कितने करता है, ये साठ किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से। तो दोस्तों आ, मैंने आप लोगों को कई बार जब मैथ पढ़ाया था तो बताया था कि जब जब दूरी समान हो, ठीक है, यहाँ आप देखिए जब दूरी समान हो और चाल चाल असमान हो तो उसके लिए क्या फार्मूला यूज करते हैं, टू एक्स वाई बटे एक्स प्लस वाई, ठीक है। ये ये आपका जो है हो जाएगा औसत गति के लिए, ठीक है। तो औसत गति आपको दो से गुना करना है, मैंने फार्मूला लिख दिया है। उसके बाद आपका क्या है, चालीस है, फिर इंटू में आपको करने थे साठ और चालीस साठ नीचे क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा हंड्रेड, ठीक है। तो ये जीरो ये जीरो ये जीरो ये जीरो खत्म हो गया, तो छः चौक चौबीस दूनी अड़तालीस, तो अड़तालीस किलोमीटर पर आवर जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला है इस प्रकार से जो था रूट अंडर में पूछा गया था कि जीरो पॉइंट जीरो फोर किसका वैल्यू है तो ये जो है जीरो पॉइंट फोर जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ओह सॉरी फोर है ना तो ये आपका जीरो पॉइंट जीरो टू हो जाएगा, ये नहीं होगा, है ना, जीरो पॉइंट जीरो टू इसका राइट आंसर जो होगा जीरो जीरो पॉइंट टू जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला इस प्रकार से दिया गया था, ये ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है, zero point two four into इतना दिया था, तो आप ऐसे भी सॉल्व कर लेते सिंपल। नीचे जो है इसका अगर यहाँ से जो है पॉइंट को हटाते तो दो जीरो नीचे आ जाता, यहाँ से फिर आपका दो जीरो कर जाता तो चौबीस गुनी दस क्या हो जाता दो सौ चालीस, ये जो है आपका राइट आंसर हो जाता। अगला है the least count of a standard steel rule, steel rule का लीस्ट काउंट पूछा गया था तो zero point five M M होता है, है ना। उसके बाद slot number standard wire gauge जो है चौदह, यानी कि जो है चौदह नंबर का स्लॉट का जो सॉरी वायर गेज का जो चौदह है उसका स्लॉट नंबर पूछा था, तो इसका आंसर जो कितना हो जाएगा दो हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, आईपीआरसी में भी पूछा गया था, जैसे आईपीआरसी में शायद जो है फोर एट के लिए पूछा गया था ना, एट के लिए पूछा गया था, तो यहाँ जो है चौदह के लिए पूछा गया था, इसका दो जो है राइट आंसर होगा। अगला है यूनिट ऑफ हीट पूछा गया था, हीट जो है किसका यूनिट है, ये जूल का हो जाएगा। आ, उसके बाद है which property metal shock, यहाँ देखिए सर्कुलर शॉक एंड इम्पैक्ट, यानी जो है शॉक और इम्पैक्ट को जो सहन कर सकता है वो कौन सा मेटल की प्रॉपर्टी होती है, तो वो टफनेस होता है, ठीक है। आ, तो इसका जो राइट आंसर टफनेस हो जाएगा। अगला है लेवलिंग बोल्ट यूज फॉर, यानी लेवलिंग बोल्ट किस लिए यूज किया जाता है, तो एडजस्ट the height, यानी हाइट को जो है समायोजन के लिए, यानी हाइट को जो एडजस्ट करते हैं उसके लिए लेवलिंग बोल्ट का प्रयोग किया जाता है, तो ये जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है मैक्सिमम क्लियरेंस पचास, अच्छा मतलब कुछ आपके जो है ऐसे डायमेंशन दिए गए थे और जो है प्लस माइनस में कुछ दिए गए थे जिसका जो है मैक्सिमम क्लियरेंस पूछा था, तो जो है काफ़ी बच्चे बता रहे हैं कि इसका जो है फोर पॉइंट जो है जीरो जीरो जो है इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा तो आप लोग कमेंट में भी बताएंगे, तो I think जो जिसने मुझे बताया कि ये जो है इसका आंसर रहने वाला है पॉजिटिव में, हाँ ये चीज़ें बताया था कि पॉजिटिव में जो है zero point four zero zero रहने वाला। उसके बाद पूछा था कि shaft basic system, shaft basic system जो है आ, उसमें क्या होता है, तो शाफ्ट बेसिक सिस्टम में जो है upper limit zero of shaft, यानी शाफ्ट का जो है अपर लिमिट जो है जीरो होता है, तो ये जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला था what is the surface area of a cube one side दस सेंटीमीटर, यानी एक क्यूब था उसका जो है एक साइड दिया गया था दस सेंटीमीटर, तो सरफेस एरिया पूछा था। सरफेस एरिया क्या होता है, सिक्स ए सिक्स इंटू भुजा स्क्वायर होता है, नहीं सिक्स ए स्क्वायर हो जाता है। तो आप जो है यहाँ आप ऐसे सिंपली करते सिक्स गुना और दस का स्क्वायर कितना हो जाता सौ, ठीक है। तो यहाँ निकल के आपका आंसर आया था छः सौ, ठीक है। तो ये जो है छः सौ इसका राइट आंसर हो जाता। अगला है true value and measure value. देखिए ये सवाल था कि ट्रू वैल्यू और मेजर वैल्यू क्या होता है। ट्रू वैल्यू और मेजर वैल्यू का डिफरेंस तो जो है एरर होता है, बाकी अब क्या था ऑप्शन में पता नहीं, लेकिन किसी ने बताया कि जो है प्रिसीजन जो है इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। प्रिसीजन जो है राइट आंसर होगा, ये किसी ने बताया है, तो देख लीजिएगा कि इसका क्या आंसर आने वाला है। उसके बाद है which coupling provide soft start, यानी सॉफ्ट स्टार्ट कौन सा कपलिंग देता है, तो फ्लूइड कपलिंग देता है, ठीक है, ये राइट आंसर है। उसके बाद है लेथ बेड हाइट 350 स्विंग 120, तो एग्जैक्ट ये क्या दिया था तो एग्जैक्ट ये पता नहीं है, लेकिन जो कई लोग कह रहे हैं कि 470 ऑप्शन में था और ये आंसर होने वाला है। तो स्पेशली जो है आप लोग 22 नंबर का कमेंट करके बताएँ कि क्वेश्चन क्या था और जो है इसका आंसर जो है क्या होने वाला है आप लोगों के अनुसार, ठीक है, इसको जो है कमेंट जरूर कीजिएगा। अगला है रीजनिंग का सवाल था, कुछ इस प्रकार से दिया था, तीन दस चौबीस पचास और एक सौ सत्तर दिया था। तो ये रीजनिंग जो है ये पूछा गया था कि तीन दस चौबीस ऐसे ना, तो देखिए यहाँ क्या क्या था कि यहाँ जो है तीन का स्क्वायर किया था और यहाँ जो है प्लस एक किया था, ठीक है, तीन का स्क्वायर प्लस एक, उसके बाद चौबीस कैसे लिखा था, चौबीस जो है पाँच का स्क्वायर जो है माइनस एक किया था। उसके बाद पचास क्या लिखा था, सात का स्क्वायर प्लस एक किया था। तो यहाँ आप देख सकते हैं जो अभाज्य संख्या है उसका स्क्वायर करके पहले एक बार एक जोड़ा जा रहा है, उसके बाद तीन के बाद अभाज्य संख्या पाँच है, इसमें एक घटाया जा रहा है, यानी एक बार जोड़ा जा रहा है एक बार घटाया जा रहा है। तो यहाँ जो है <clears throat> क्या क्या सात का स्क्वायर करके जोड़ा गया, तो इसके बाद फिर अभाज्य संख्या सात के बाद कौन सा है, यानी प्राइम नंबर कौन सा है, ग्यारह हो जाएगा आपका। तो ग्यारह का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस, तो यहाँ एट किए थे तो यहाँ घटाएंगे तो आंसर कितना निकल के आएगा एक सौ बीस, ठीक है। तो यहाँ जो है ऑप्शन गलत लिखे हैं, तो इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा एक सौ बीस, ठीक है, ये जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला है lapping for non ferrous metal. Non ferrous metal की जो है लेपिंग करना है तो उसके लिए किसका प्रयोग करेंगे, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का प्रयोग करेंगे, ठीक है। ये चौबीस का था शायद, हाँ पच्चीस। अब देखिए अगला, अगला है temperature of a high speed steel tool, यानी हाई स्पीड स्टील टूल का जो टेम्परेचर होता है वो कितना होता है, बारह सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है, ये जो है सही है। एल्युमिनियम सल्फेट का जो है केमिकल फार्मूला पूछा था तो इसका answer A L two S O four is to three हो जाएगा, ठीक है, ये ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा।
सेंटर पंच का एंगल पूछा था तो सेंटर पंच का एंगल 90 डिग्री होता है। और उसके बाद पूछा था what is the case if the lap of the harder than the work piece will be cut the lap, यानी कि ये पूछा गया था कि अगर जीदी अगर जो है लेप की धातु को हार्ड रखे जाता है, अगर लेप की धातु हार्ड हो तो जो है क्या असर पड़ेगा, तो वर्क पीस जो है लेप को काट देगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये work piece will be cut the lap, ठीक है, ये जो है राइट आंसर हो जाएगा। हाँ अच्छा, चलिए अगला देखते हैं। Which tenon are provided at the bottom the base plate on milling fixture, यानी मिलिंग फिक्चर के बेस प्लेट में टेनन क्यों प्रदान किया जाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा for proper location of fixture, यानी लोकेटिंग पर्पस के लिए जो इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। अगला है ड्रिल ग्राइंडिंग एंगल, यानी ड्रिल ग्राइंडिंग एंगल कितना होता है, तो ये drill grinding angle, drill grinding angle तो ऐसे 135 डिग्री के आसपास होता है, पर लेकिन पूछा था drill grinding angle gauge, drill grinding gauge angle क्या पूछा था, अगर गेज पूछा था तो 121 डिग्री हो जाएगा, ठीक है, ये देख लेंगे कि क्या पूछा था एक्चुअल में। अगला है in engineering scale designation M five indicate the scale, यानी कि एम फाइव जो है क्या इंडिकेट करता है, तो ये एक अनुपात दो सौ जो है इंडिकेट करता है, तो इसका ये जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला पूछा था कि जो है ठीक है वन के जी सेंटीमीटर, ये जो है नंबर है, ठीक है, बत्तीस से बत्तीस नंबर का सवाल ये है। वन के जी पर सेंटीमीटर टू मेगा पास्कल, तो इसका मेगा पास्कल में आंसर पूछा था तो कितना हो जाएगा, zero point nine eight one जो करके आए वो उसका जो है राइट है। उसके बाद जो है परास रेंज पूछा था कुछ पाँच बारह आठ सत्रह कुछ इसी प्रकार से मतलब दिया गया था। तो आपको करना क्या था, परास रेंज होता है कि सबसे बड़ी संख्या, ठीक है, जो सबसे बड़ी संख्या में सबसे छोटी संख्या को घटाना है। जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पे मैंने यहाँ लिखा तो इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सा है सत्रह, और सबसे छोटी संख्या कौन सा है यहाँ देखिए पाँच है ना, तो इसको घटा के जितना आएगा कितना बारह आंसर ऐसे आता है। तो ये एग्जाम्पल के तौर पे मैंने बताया, वहाँ एक्चुअल में संख्या क्या थी ये मुझे नहीं पता, तो आप लोग जो है सबसे बड़ी संख्या में से सबसे छोटी को घटा दीजिए, उसका जो है राइट आंसर होगा। अगला क्राउनिंग द पुली, यानी पुली में जो क्राउनिंग दिया जाता है क्या दिया जाता है, तो centre of the belt, belt को केंद्रीकृत करने के लिए हिंदी में है ना, यानी बेल्ट को सेंटर में रखने के लिए, इधर उधर सरकने नहीं देने के लिए, इसलिए जो है क्राउनिंग दिया जाता है। अगला चौंतीस नंबर का है the distance cover with the zero point five acceleration is the एक सौ मीटर then the speed is, यानी कि यहाँ पूछा जा रहा है कि, कि जो है जीरो पॉइंट फाइव त्वरण की दर से कोई एक सौ मीटर की दूरी तय करता है, तो स्पीड वेलोसिटी पूछा था कि वेलोसिटी क्या होगा, तो मैंने वेलोसिटी यानी एक्सेलरेशन के फार्मूला तीन फार्मूले बताए थे आप लोगों को जब मैंने वर्कशॉप कैलकुलेशन पढ़ाया था। तो एक फार्मूला उसमें होता है कि v square minus U square बराबर टू ए एस, ठीक है। जिस लोगों जिसको ये फार्मूला याद है इजी वे में देखिए ये सॉल्व हो जाएगा। तो जो भी होता है वो क्या होता है, अंतिम वेग होता है, यू जो है इनिशियल वेलोसिटी होता है, प्रारंभिक वेग होता है। तो प्रारंभिक वेग तो कुछ दिया नहीं है, तो इसको कितना मान लेंगे, है ना, इसको मान लेंगे जीरो, जीरो पे स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और टू ए यानी कि त्वरण होता है, तो त्वरण एक्सेलरेशन दिया है, कितना दिया है, जीरो पॉइंट फाइव। और उसके बाद जो है एस होता है, क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट होता है, यानी जिसे कि हम डिस्टेंस भी बोल सकते हैं, है ना। तो ये कितना दिया है, एक सौ। बस इसी को सॉल्व करना था, है ना। तो इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से एक पॉइंट जाएगा, जीरो आ जाएगा, दस, और ये फिर दस बार में जाएगा। तो यहाँ जो है जीरो का तो कुछ वैल्यू है नहीं, ये जीरो हो गया, ये हो जाएगा पाँच दूनी में दस और दस दूनी में सौ, यानी भी स्क्वायर बराबर सौ। तो भी बराबर कितना हो जाएगा, इधर रूट आ जाएगा, रूट से बाहर करेंगे तो दस मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो ये जो है राइट आंसर हो जाएगा। सिंपल था, बहुत सिंपल था, है ना। उसके बाद पूछा था कि जो है कॉस जो है, इस कॉस का वैल्यू दो बाई थ्री दिया था, तो कॉट का वैल्यू क्या होगा। तो सबसे पहले जो है कॉस थीटा बराबर क्या होता है, देखिए कॉस थीटा बराबर होता है आपका जो है आधार बटे कर्ण, ठीक है, है ना, आधार बटे कर्ण होता है। तो आधार कितना दिया हुआ है, यहाँ देखें आधार जो है दो दिया हुआ है, उसके बाद कर्ण कितना दिया हुआ है, कर्ण जो है तीन दिया हुआ है। और जो है निकालना क्या है भाई, निकालना है कॉट थीटा। तो कॉट के बराबर कितना होता है, कॉट बराबर होता है आपका जो है ये होता है आधार बटे आधार बटे कर्ण। तो ये जो है निकालना था, ठीक है। तो हमारे पास आधार तो यहाँ पता है, लेकिन जो है आधार बटे यहाँ सॉरी लंब होगा, है ना, आधार बटे लंब। तो हम जो आधार तो पता है, आधार कितना है कि दो है, लेकिन जो है लंब पता नहीं। तो निकालना कैसे निकालेंगे, डायरेक्ट लगाएंगे पाइथागोरस पर में, है ना। आ, कर्ण यहाँ दिया हुआ है तीन दिया हुआ है, उसके बाद ये आधार दिया हुआ है दो दिया हुआ है। तो कर्ण का स्क्वायर बराबर क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है लंब का स्क्वायर प्लस जो है आधार का स्क्वायर। तो कर्ण कितना दिया है तीन, तो ये कितना हो जाएगा नौ। उसके बाद लंब निकालना है तो एल स्क्वायर रहने देते हैं, उसके बाद प्लस आधार दिया हुआ है कितना दो, दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा चार। तो यहाँ जो है लंब स्क्वायर बराबर क्या होगा, ये इधर जाके माइनस हो जाएगा, आ, कितना हो जाएगा नौ में चार गया पाँच, ठीक है। तो लंब बराबर कितना हो जाएगा रूट अंडर फाइव। अब देखिए लंब जो हो गया कि कितना हो गया रूट अंडर फाइव, आधार कितना है दो, तो आधार के जगह पे आधार का वैल्यू दिया गया दो और लंब के जगह कितना निकला लंब रूट अंडर फाइव, तो इसका जो आंसर हो जाएगा टू बटे रूट फाइव, ये जो है आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन शायद बी में कोई बोल रहा था दिया था, जो कि राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है इसका राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। चलिए अगला पूछा था माइल्ड स्टील की तुलना में रबर प्रत्यास्थ है, तो माइल्ड स्टील की तुलना में रबर जो है क्या है अधिक प्रत्यास्थ है ना, सॉरी माइल्ड स्टील की तुलना में जो है रबर कम प्रत्यास्थ है ना, यानी कम इलास्टिसिटी होती है माइल्ड स्टील की तुलना में रबर का। अगला है आ, कौन सा फाइल सॉफ्ट पदार्थ के लिए यूज किया जाता है, तो सॉफ्ट पदार्थ के लिए जो है डेड नॉट फ़ाइल था ऑप्शन में, तो ये जो है राइट हो जाएगा। उसके बाद था सबसे ज़्यादा प्रत्यास्थ सामग्री कौन सा है, यही प्रश्न जो है, यही प्रश्न को एक दो बार शायद पूछा था, मतलब घुमा के, तो सबसे ज़्यादा प्रत्यास्थ वाली सामग्री कौन सी हो जाएगी, रबर ऑप्शन में था तो रबर सॉरी स्टील था, है ना, तो स्टील जो है इसका राइट आंसर हो जाता। अगला है आइसोलेटरल ट्रायंगल एरिया इज बत्तीस, फाइंड द हाइपोटेनियस, यानी कि एक राइट एंगल ट्रायंगल दिया गया था इसे, और जो है इसका एरिया दिया गया था कितना बत्तीस, रूट अंडर बत्तीस, तो एरिया इसका होता क्या है, कितना हाफ इंटू आधार गुना ऊंचाई है ना, आधार गुना ऊंचाई यानी बेस इंटू सॉरी ऊंचाई, बेस इंटू हाइट होता है ना, बेस इंटू हाइट होता है। तो आप इसे ऐसे सिंपल में लिख दीजिए, हाँ पेन से इसे वर्क नहीं कर रहा है ना, तो ये हो जाएगा base into height equal to दिया गया था, ये एरिया है और ये एरिया दिया गया था बत्तीस दिया गया था। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ सिंपल जो है, यहाँ देखिए आप हाइट को भी बी मान लीजिए, यानी कि जो है इसको एक टर्म मान लीजिए कि ताकि ये स्क्वायर में आ जाए, मान के चलिए एच बराबर हम यहाँ इसको फिर बी मान लिए, तो कितना हो जाएगा बी स्क्वायर, और ये जो टू है टू है ये गुना में चले जाएगा, तो कितना हो जाएगा रूट अंडर बत्तीस इंटू टू। अब जो इसे आप सॉल्व कर लेंगे इजी वे में, तो इसका आंसर कितना निकल के आ जाएगा सोलह आ जाएगा, ठीक है। तो इसका जो है राइट आंसर सोलह होगा, आप सॉल्व कर लेंगे, है ना। आ, उसके बाद जो है आपका यहाँ कितना नंबर है, उनचालीस नंबर है ना। अच्छा उनचालीस में यहाँ जो एक इंग्लिश का पूछा था शायद एंटोनम सैनम पूछा था, और उसके बाद फिर जो है एक एक और इंग्लिश से पूछा था, है ना, तो दो प्रश्न जो है इंग्लिश से पूछे गए थे। आ, उसके बाद जो है एग्जैक्ट में मुझे क्वेश्चन इंग्लिश के याद नहीं है, अगर किसी को याद है तो कमेंट्स में बताएं, है ना। अगला है बोर को फिनिश करने के लिए, ठीक है, किसका प्रयोग करेंगे, तो बोर को फिनिश करने के लिए होनिंग का प्रयोग करते हैं। उसके बाद पूछा था leap angle of drill, drill का लीप एंगल कितना होता है, तो इसका जो है 59 डिग्री होता है।
चलिए इसका ऑप्शन दिया हुआ था। अगला जो है, अगला था made of a anvil. Anvil किसका बना होता है? तो एनविल जो है कास्ट स्टील का बना होता है, ठीक है। बहुत लोग बोल रहे हैं कि कास्ट आयरन भी ऑप्शन में था करके आए, तो ये जो है रॉन्ग हो जाएगा, आपका कास्ट स्टील जो है सही होगा। उसके बाद है which grade of angle plate has been more accuracy and used for tool room work, यानी uh, वो कौन सा एंगल ग्रेड, एंगल प्लेट का ग्रेड है जो अधिक परिशुद्ध होता है टूल रूम में यूज किया जाता है, तो ग्रेड वन जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला है होनिंग में फिनिशिंग कैसे किया जाता है, होनिंग में जो फिनिशिंग है वो कैसे किया जाता है, तो एब्रेसिव स्टिक के द्वारा जो है फिनिशिंग किया जाता है। देखिए बहुत लोग पूछ रहे थे कि सर पेपर का लेवल कैसा है ना। देखिए पेपर का लेवल जो है आपका इजी तो नहीं है, है ना, मॉडरेट टू हार्ड है। आप इसे क्या कहेंगे, मॉडरेट टू हार्ड है, यानी कि आपके जो है सत्तर परसेंट जो प्रश्न थे, सत्तर परसेंट जो प्रश्न थे वो आपके जो है आपको लग रहा होगा कि हाँ इजी थे, और बाकी जो है इसने तीस प्रश्न, तीस परसेंट प्रश्न को रखा था, वो काफ़ी सोचने वाला था और जो है रॉन्ग करने वाला था। काफ़ी लोग जो है वही प्रश्न जो है रॉन्ग करके लाए, जो अधिक अटेम्प्ट करके आए हैं उसका काफ़ी प्रश्न रॉन्ग हो रहा है, और जो है इस पे कटअप पेज बहुत ज़्यादा जो है प्रभाव देखने को मिलेंगे। तो क्वेश्चन का पेपर इजी नहीं था, काफ़ी लोग जो है बहुत लोग करके नहीं आए। मैंने जैसे रात में वोटिंग भी कराया था अपने चैनल पे, तो जो है तकरीबन जो है आपका पचपन और जो है पचपन और पैंसठ अटेम्प्ट करने वाले का जो है संख्या अधिक है, है ना। पचपन पैंसठ वैसे तो करके अस्सी में से अस्सी भी आए, लेकिन बट जो है बहुत लोगों का बहुत प्रश्न जो है गलत होने वाला है। ये पचपन पैंसठ भी अटेम्प्ट करके जाएं, इसके भी पाँच छः प्रश्न जो है गलत होने की पूरी संभावना है। सभी लोग बोल रहे हैं कि सर मेरे पाँच गलत हैं, कोई आठ है, कोई पंद्रह है, ऐसे जो है मुझे मैसेज करके बता रहे हैं। अगला है बेल्ट के सिरे पर धागों को क्षति से बचाने के लिए किस नट का प्रयोग किया जाता है, यानी कि जो है आ, वो कौन सा बोल्ट नट है, सॉरी हाँ कौन सा नट है जो बोल्ट को क्षति होने से बचाता है, तो डोम्ड कैप नट इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला है which vice used for carpenter shop, carpenter shop में कौन सा वाइस यूज किया जाता है, तो कारपेंटर वाइस जो है यूज किया जाता है। अगला है जो है फ्रिक्शन फोर्स किस दिशा में लगता है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था कि फ्रिक्शन फोर्स जो है किस दिशा में लगता है, तो फ्रिक्शन फोर्स जो है अपोजिट डायरेक्शन में। अगर मान के चलिए कि अगर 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 जो है फोर्स इधर से लग रहा है, सॉरी अगर इधर से कोई ऑब्जेक्ट जो है, अगर हम यहाँ से मान के चलिए टेबल है और यहाँ कोई ऑब्जेक्ट रखे हैं, है ना, और इधर से अगर हम इसे ऑब्जेक्ट को धकेलने की कोशिश करें तो एक बल जो है ये इधर से कार्य करेगा जो कि इसे रोकने की प्रयास करेगा, इसे फ्रिक्शन फोर्स कहते हैं। तो ये क्या लगता है कि हमेशा जो है अपोजिट डायरेक्शन में लगता है, उल्टे साइड में लगता है, ठीक है। तो ये जो है अपोजिट डायरेक्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला है use hammer for riveting purpose, यानी रिवेटिंग पर्पस के लिए कौन सा हैमर का प्रयोग करते हैं, तो वहाँ जो है बॉल पिन हैमर का प्रयोग करेंगे, ये जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद था फोर्जिंग शॉप में यूज्ड हैमर, अच्छा फोर्जिंग शॉप में भी था पूछा गया था, तो ये जो है आपका स्लेज हैमर जो है राइट आंसर हो जाएगा। अगला था ग्राइंडिंग का स्ट्रक्चर से पूछा था कि कुछ ऐसे डब्लू पंद्रह ऐसे एच उसके बाद फाइव भी कुछ इस प्रकार से दिया गया था, तो फाइव मतलब जो है ये स्ट्रक्चर होता है wheel structure grade wheel wheel कैसे होता है, wheel abrasive grain grade structure bound इस प्रकार से होता है। तो आपसे जो है स्ट्रक्चर पूछा गया था, तो जो स्ट्रक्चर टिक करके आया उसका जो है राइट आंसर होने वाला है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है क्वेश्चन अभी मेरे पास पचास आए हैं, उसके बाद बाकी और क्वेश्चन का आप लोगों को जो है डिस्कशन मिल जाएगा। आप शाम तक वेट कीजिए और जित आप लोगों को जो क्वेश्चन याद है और जो इस पीडीएफ में नहीं है आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइए, क्योंकि जब तक आप लोग नहीं बताएंगे तो जो है मैं आंसर का डिस्कशन नहीं दे पाऊंगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बाकी वीडियो जो है उसके बाद एनालिसिस करते हैं कि आप लोगों का कटअप क्या होगा और आंसर की जो है कब तक आएगी, है ना, आंसर की कब तक आएगी इसके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही।